किडनी स्टोन में बहुत ज़्यादा भयंकर ऐसा दर्द क्यों होता है? अगर आपको स्टोन है और अगर कभी भी गलती से आपने इसके दर्द को अनुभव किया है तो आपको ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। आपके फैमिली मेंबर्स के लिए, आपके दोस्तों के लिए भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि क्यों इतना दर्द इस पथरी में होता है। मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आप सभी का मेरे इस युट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। डॉक्टर टोंगसे होमिओपॅथी ये चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें तथा लाइक और शेयर करें। बीमारी से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए। पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि क्या वो चार कारण हैं जिनकी वजह से ये स्टोन बनते हैं। अब हम देखेंगे कि इतना दर्द ये स्टोन में क्यों होता है और बाकी लक्षण इस स्टोन में क्या-क्या होते हैं, पथरी में क्या-क्या होते हैं। सो दोस्तों, लास्ट टाइम जैसे मैंने आपको बताया कि दो kidney है, राइट साइड में, लेफ्ट साइड में, फिल्ट्रेशन का इसका काम है। इसमें स्टोन कहां पर फंसा हुआ है उससे हमें पता चलता है कि दर्द की सिवियरिटी कितनी रहेगी, कितने जोर से दर्द होने वाला है। अगर गलती से वो स्टोन नली में फंसा हुआ है, यूरेटर में अगर वो स्टोन फंसा हुआ है, तो बहुत ही भयंकर, मतलब चाकू मारने में कैसा दर्द होता है, इस तरह का दर्द भी पेशेंट को होता है। पेशेंट मछली के जैसे तड़पने लगता है, सीवियर पेन, अ, होता है पेशेंट को। डिलीवरी के टाइम पे जैसे दर्द होता है, इस तरह का दर्द इस अवस्था में पेशेंट को हो सकता है। सो ये दर्द क्यों होता है? तो कुछ स्टोन आपने देखे होंगे, जैसे देखिए ये अगर पत्थर है तो इस पत्थर को इस तरह के नुकीले कुछ भाग होते हैं और ये नुकीले भाग आपकी जो यूरेटर है या जो kidney आपकी है, इस kidney में कहीं अगर फंस गया तो उसकी वजह से जब वो मूव होता है, जब वो सरकता है अपनी जगह से, जब वो जगह छोड़ता है तो घिस के नीचे आता है, उसकी वजह से बहुत तेज दर्द पेशेंट को होने लगता है। अंदर की जो स्किन है बहुत ही मुलायम होती है, नाजुक होती है और ये जो स्टोन है ये ऐसे घिस के वहां से निकलता है, उसकी वजह से भी दर्द पेशेंट को होने लगता है। और जैसे मैंने बताया कि इतना तेज दर्द होता है कि पेशेंट को ऐसा लगता है कि मैं क्या करूं और क्या नहीं, और ये सबसे भारी कारण है जिसकी वजह से काफी पेशेंट हॉस्पिटलाइज होते हैं, भर्ती होते हैं। बाकी भी कुछ लक्षण इसमें होते हैं और जरूरी नहीं है कि हर पेशेंट को दर्द हो ही, कभी-कभी इस स्टोन में दर्द नहीं भी होता है। अगर छोटा सा स्टोन है या फिर स्टोन एक ही जगह पे अटक के बैठा है, वो हिल नहीं रहा है, तो दर्द नहीं होता है। लेकिन जब स्टोन चुभता है या नीचे पास होता है तो बहुत दर्द होता है। बाकी भी कुछ लक्षण किडनी स्टोन में हमें दिखने मिलते हैं, जैसे एक पीठ की तरफ से दर्द होना, ये निचले हिस्से में पीठ की तरफ से दर्द होने लगता है, ये साइड में दर्द नीचे के हिस्से में, वही दर्द सामने की तरफ आता है। कभी-कभी वो दर्द थाइज की तरफ से भी जाता है, नीचे की तरफ से भी जाता है। और इस तरह का अगर दर्द है तो स्टोन होने की संभावना बहुत ज्यादा होती है। ये एक लक्षण इसमें होता है। दर्द की विशेषता क्या है? तो ये दर्द अचानक से शुरू हो जाता है। आप कुछ काम कर रहे हैं और एकदम से ये दर्द शुरू हो जाता है और फिर बहुत ज्यादा दर्द बढ़ने लगता है। कभी-कभी अपने आप कम हो जाता है। हो सकता है कुछ दिनों के बाद फ्रिक्वेंटली ये दर्द हो जाए और फिर गायब हो जाए, फिर से शुरू हो जाए। तो आपने स्टोन के लिए चेकअप करना बहुत जरूरी है। रात के समय में या सुबह-सुबह भी ये दर्द बढ़ जाता है, ये भी एक स्टोन का लक्षण हो सकता है। फिर कभी-कभी ब्लड आ जाता है, खून निकलता है, कभी-कभी धुंधलापन यूरिन में हो जाता है, ऐसे गाढ़ी यूरिन हो जाती है, कभी-कभी असामान्य सी गंध यूरिन में आ जाती है, बहुत बार रिपीटेडली पेशाब को जाना पड़ता है, या फिर एक बार में थोड़ा सा ही मूत्र आने की भी समस्या इसमें दिखती है। सो गुर्दे की जो पथरी है, इसके जो कारण है उसके बारे में हमने लास्ट टाइम देखा है। अब ये दर्द अगर आपको इस तरह का है तो आप ये सिम्टम्स से भी इसको डायग्नोस कर सकते हैं। कभी मचलाहट, कभी उल्टी, ये भी लक्षण इसमें दिख सकते हैं। अगर इन्फेक्टिव, अ, कुछ पैथोलॉजी है, इन्फेक्शन अगर हो चुका है तो ठंड लगना, बुखार होना, ये भी लक्षण इसमें हो सकते हैं। सो अगर आपके घर में किसी को इस तरह की कंप्लेंट्स है, एक बार दर्द होके चला गया तो उसको नजरअंदाज बिल्कुल भी नहीं करना है। इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाइए, चेकअप कराइए और अगर आपको पथरी है तो तुरंत होमिओपैथी की दवाई शुरू करिए। हमारे क्लिनिक में ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हैं, मैंने कुछ टेस्टिमोनियल्स भी डाले हैं यूट्यूब पे, वो भी आप देखिए कि जिनकी पथरियां बिना ऑपरेशन के, क्योंकि होमिओपैथी की दवाई इस तरह से काम करती है कि आपको ऑपरेशन की ज़रूरत ही नहीं है। बिना ऑपरेशन के, बिना कोई मशीन लगाए, बिना कोई टाका दिए इस स्टोन को आसानी से निकाला जा सकता है। सो ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हमारे यहाँ पे ठीक हुए हैं, आप भी ठीक हो सकते हैं। होमिओपैथी लीजिए, प्रॉपर डायग्नोसिस करिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, हेल्दी रहिए। Thank you.